अगर आप अपनी कार में महंगे और अच्छी महक वाले परफ्यूम रखने के शौकीन हैं तो ये खबर जो मैं आपको बताने वाली हूँ ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। नई कार में लॉन्ग ड्राइव पर जाने के शौकीनों के लिए तो बहुत ही ज़रूरी है। क्या आप सोच रहे हैं कि कार का परफ्यूम और नई कार में लंबे वक्त तक ड्राइविंग कैसे कैंसर की वजह बन सकती है? तो मैं बताती हूँ। दरअसल अमेरिका और चीन के शोधकर्ताओं की एक साझा रिसर्च सामने आई है जिसमें दावा हुआ है, वो बहुत चौंकाने वाला है, डराता भी है। अमेरिका की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और चीन के बीजिंग इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजीज के वैज्ञानिकों ने मिलकर एक रिसर्च तैयार की है। इसमें एक नई कार को अलग-अलग एटमॉस्फेयर में 12 दिनों तक रखा गया। हवा में मिलने वाले करीब 20 कंपाउंड पर गौर किया गया और इसमें पता चला कि किस तरह से जो केमिकल हैं वहां पर वो प्रोड्यूस होते हैं और ये केमिकल बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं और अगर इन केमिकल के संपर्क में ज़्यादा वक्त तक रहा जाए तो कैंसर का खतरा होता है। ऐसा ही खतरा कार में रखे जाने वाले उन परफ्यूम से भी है जिसमें ये दोनों कंपाउंड तय मात्रा में ज़्यादा है। इसलिए खतरा नई गाड़ी की महक में भी है और उस महक में भी है जो कार में रखे गए उस परफ्यूम से निकलती है जो अच्छी क्वालिटी के नहीं होते, जिनमें खतरनाक केमिकल्स की मात्रा का ध्यान नहीं रखा जाता। और इस रिसर्च में एक और दावा किया गया है। रिसर्च के मुताबिक आपको बताऊं कि केमिकल्स के बीच लंबे वक्त तक सांस लेना बहुत हानिकारक है और इस रिसर्च के मुताबिक कैंसर का खतरा ऐसे लोगों में ज़्यादा है जो हर रोज़ 10 से 11 घंटे तक ड्राइव करते हैं और उनकी कार में परफ्यूम होता है या फिर उनकी गाड़ी नहीं होती है। ये तो आपके लिए बहुत ज़रूरी जानकारी होगी, लेकिन आप इस जानकारी पर किस तरह से रिएक्ट कर रहे हैं ज़रूर बताइएगा, क्योंकि किस तरह से अगर बहुत देर तक पुरानी कार भी एक अलग तरह के एटमॉस्फेयर में रहे तो भी इस तरह के केमिकल वहाँ पर प्रोड्यूस होते हैं जो आपकी सेहत के लिए, अगर आप जाते हैं गाड़ियों के शीशे बंद रहते हैं तो वो आपके लिए उसमें बैठना नुकसानदायक होता है। इस रील पर आप क्या सोचते हैं ज़रूर बताइएगा।